हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। और आप जानते ही हैं मैं wastematerial gardening करती हूँ और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है इन बेकार की चीज़ों में पौधे लगाना और रिज़ल्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है इन बेकार की चीज़ों में। तो महंगे महंगे गमले लेने से अच्छा है दोस्तों इन बेकार की चीज़ों का हम यूज़ करें। आज मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी कुछ पौधे जो कि मैंने कटिंग से लगाए थे, उनका रिज़ल्ट भी मैं शेयर करूंगी और किन चीज़ों में लगाया था वो भी मैं सब आपको दिखाती रहूँगी। वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है पेंट का डिब्बा। मेरे घर में वाइट वॉश के दौरान ये पेंट के बहुत सारे डिब्बे निकले थे, तो इसमें देखिए मैंने डेविल बैकबोन की कटिंग लगाई है और आप देख सकते हैं डेविल बैकबोन की कटिंग बहुत ही खूबसूरती के साथ इस पेंट के डिब्बे में ग्रो कर रही है। ये एक लीटर की बॉटल है, इसमें भी मैंने देखिए ये डेविल बैकबोन की कटिंग ही लगाई थी और कटिंग कितनी खूबसूरती के साथ ये एक लीटर की बॉटल में जो है ग्रो कर रही है। ये जो पौधा है ये कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है, इसका रिजल्ट जो है हंड्रेड परसेंट रहता है और बहुत ही खूबसूरती के साथ ये नन्ही नन्ही बॉटलों में जो है ग्रो करता रहता है। एक परमानेंटप्लांट है, hardyplant भी है। ये एक और बॉटल है, इसमें भी मैंने ये डेविल बैकबोन का ही प्लांट लगाया था। हो सकता है दोस्तों इसका नाम थोड़ा सा मुझे गलत आ रहा हो क्योंकि मुझे आ, मैं कभी भूल गई हूँ इस प्लांट का नाम भी। ये भी शायद डेविल बैकबोन ही है। तो इसको भी कटिंग लगाना बहुत ही आसान है। और ये देखिए ये सरसों की तेल की बॉटल है फ्रेंड्स, जो हमारे घर में फॉर्च्यून आता है उसकी बॉटल है और इसमें मैंने ये देखिए कैक्टस लगाया है। अभी कुछ दिनों पहले ही ये कैक्टस मैंने इस छोटी सी नन्ही सी बॉटल में ग्रो किया था और काफ़ी शानदार इसका रिज़ल्ट रहा है। तो आप इस तरीके की एक लीटर की जो तेल की बॉटल होती है उसको भी आप मत फेंकिए, उनका यूज़ भी कर सकते हैं। तेल की बॉटल हर महीने ही हमारे घर में आती रहती है। ये दूसरा है बिसलेरी की बॉटल, इसमें भी मैंने डेविल बैकबोन की ही कटिंग लगाई थी और देखिए रिज़ल्ट कितना खूबसूरत, कितना शानदार रिज़ल्ट निकलकर सामने आया है। तो आप इन बेकार की wastematerial की चीज़ों में दोस्तों कटिंग भी लगा सकते हैं। अभी बरसात का मौसम है, अगस्त का महीना है, तो सारी कटिंग जो है बहुत ही तेज़ी से ग्रो करेगी। ये भी अभी मैंने कुछ समय पहले ही आमरस लिली के बल्ब लगाए थे दोस्तों। इनके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं। ये रेड कलर के इसमें फ्लावर आते हैं, बड़े-बड़े साइज़ के फ्लावर होते हैं। ये पौधा बल्ब के द्वारा ही लगाया जाता है।
एक बल्ब भी आप इसका लगा लेंगे तो आने वाले समय में आपके garden में इसके ढेरों पौधे जो है तैयार हो जाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से मैंने दो लीटर की बॉटल का बहुत ही अच्छा यूज़ किया है। दो लीटर की बॉटल में मैंने बहुत सारे पौधे लगाए हुए हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मुझे मिलता है इन दो लीटर की बॉटल का। मेरी वीडियो भी दो लीटर की बॉटल वाली ही थी जिसमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, काफ़ी अच्छे व्यूज़ आए थे उसमें। तो दो लीटर की बॉटल में भी मैंने एमरेस लिली का बल्ब लगाया है। ये भी देखिए बिसलेरी की बॉटल है। मैं कोई भी बिसलेरी की बॉटल अपने घर से बाहर नहीं फेंकती हूँ कूड़े कचरे में, सबका यूज़ अपनी terrace gardening में करती हूँ। यहाँ पर भी मैंने डेविल बैकबोन की कटिंग लगाई थी दोस्तों। आप देखिए कि इन बेकार की बेकार की बोतलें हैं जिन्हें जो है आप लोग कूड़े कचरे में फेंक देते हैं, लेकिन मैं इनमें पौधे ग्रो कर लेती हूँ। मुझे बहुत ही आनंद आता है इनमें पौधे ग्रो करने में। आप भी इनमें पौधे ग्रो कर सकते हैं दोस्तों, तो कूड़े कचरे में बिल्कुल भी मत फेंकिए। जो मेरे मित्र gardening शुरू करना चाहते हैं तो आप इन बेकार की चीज़ों ही अपनी gardening की शुरुआत करिए। कोई पैसा रुपया खर्च नहीं होगा आपका। नीचे ड्रेनेज बहुत अच्छे बनाइएगा और वेल ड्रेन मिट्टी में आप कोई भी पौधा ग्रो कर लीजिए। ये एक दूसरी बॉटल है तेल की, इसमें भी मैंने कैक्टस लगाया है। कैक्टस जो है बहुत ही शानदार तरीके से इन छोटे-छोटे कंटेनरों में ग्रो कर रहा है। इसमें देखिए मैंने दो पौधे लगा दिए, दोनों ही डेविल बैकबोन है, एक ग्रीन कलर का है और दूसरा देखिए ये, अ, लाइट ग्रीन की पत्तियों वाला है। दोनों ही पौधे बहुत ही hardyplant हैं, तो एक ही बॉटल में ग्रो करूंगी तो बहुत ही खूबसूरत नज़र आएंगे। तो इस तरीके से आप जो है कोई भी पौधे लगा सकते हैं। ये देखिए ये है दही का डब्बा, पाँच लीटर की दही के डब्बे में मैंने लगा दिए थे दो बल्ब। ये एमरस लिली के बल्ब हैं और ये बल्ब जो है बहुत ही तेज़ी से ग्रो करते हैं। अभी कुछ समय पहले ही मैंने लगाए हैं, ज़्यादा समय नहीं हुआ है, अगस्त का महीना है। आप भी इन बेकार की चीज़ों में जो है कटिंग लगा सकते हैं, पौधे लगा सकते हैं, कुछ भी आप इनमें लगा सकते हैं। आपको बहुत ही शानदार दोस्तों इसका रिजल्ट मिलेगा। होल बहुत ही अच्छे बनाने हैं। मैंने भी देखिए इन बेकार दही के डिब्बे में बहुत सारे होल जो है बनाए हुए हैं, बहुत ही मजबूत होते हैं। पाँच से छः साल ये बोतलें आराम से चलती हैं, ये दही के डब्बे बहुत आराम से चलते हैं। तो आप भी इन बेकार की चीज़ों का यूज़ जो है अपनी gardening में कर सकते हैं। बेकार के चीज़ों की यूज़ करने से हमारे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, पर्यावरण को हम अपना एक बहुत बड़ा योगदान देते हैं और इन चीज़ों में दोस्तों पौधे भी बहुत ही अच्छे से ग्रो करते रहते हैं। तो आप भी इन चीज़ों में जो है पौधे लगा सकते हैं। यदि मेरे कुछ मित्र gardening की शुरुआत करना चाह रहे हैं अगस्त के महीने में, तो आप इन बेकार की चीज़ों से ही शुरुआत करिए, आपको बहुत ही सुखद अनुभव मिलेगा। Thank you friends, happy gardening. फिर मिलते हैं।